BCCI के सचीव जैशा जल्द ही अपनी नई पारी का अगास करने जा रहे हैं BCCI के सचीव जैशा को एशिया क्रिकेट काउंसल का अध्यक्ष बनाया गया है जिसके लिए शाह जल्द ही अपनी जिम्मदारियां सम्हालेंगे पर चुने जाने वाले सबसे युवा अध्यक्ष है सालाना आम बैठक में वर्चुल तौर पर शाह को चुना गया फिलहाल वो बीसी सी आई के कोशा ध्यक्ष है बीसी सी आई अध्यक्ष सौराव गांगुली के बीमार पढ़ने के बाद वही बोर्ड का सारा कामकाज देख रहे हैं एसी सी की बात करें तो इसकी शुरुवात 1983 में हुई थी उस तमय चार देशी इसके सदसे थे फिलहाल 25 देश इसके सदसे है शाह की इस नई पारी के लिए बोर्ड के सभी मेंबर्स नोंने बढ़ाई दी है तो वही इस नई पत के लिए जैशाह भी उत्साहित दिखे और उन्होंने कहा कि मैं सम्मान को सुईकार करता हूँ और मैं BCCI में मेरे सम्मानित सहियोगियों को मुझे नामित करने और मुझे इस प्रतिश्चित पत के योग इमानने के लिए धनिवाद देता हूँ इस एक शेत्र में खेल को विवस्थित करने और बढ़ावा देने के उद्देश से गठित ACC तेजी से बढ़ा है मैं इसे और भी आगे लेकर जाऊंगा शाह जल्दी अपने नए पत को सम्हालेंगे भारते क्रिकेट में जह शाह ने बहुत कम समय में अपना नाम बना लिया है भारत के एहमदबाद के मोटेरा में बना सबसे बड़ा मैदान जह शाह की ही देन है जह शाह ने इस बड़े क्रिकेट ड्राउन को बनवाने में मदद की थी इस मैदान में 11 पिचेस हैं ये मैदान 306 डिगरी फैला है मैदान के किसी भी कोने से पूरे मैदान को देखा जा सकता है ये स्टेडियम सबसे आधुनिक टेकनलोजी से लेस है तो वही BCCI के अध्यक्ष सौरव गांगुली ने भी उन्हें बढ़ाई देते हुए कहा कि ACC का अध्यक्ष बनने पर जय शाह को बढ़ाई देता हूँ हमने साथ काम किया है और मैं क्रिकेट के खेल को विकसत करने की उनकी ओजना हूँ और नजरीय से अच्छी तरह परशित हूँ मैंने व्यक्तिकत रूप से उसुट्सा का अनुभाव किया है जिसके साथ उन्होंने चंडिगर, उत्राखंड और पुरुवतर राज्यों में क्रिकेट के बुनियादी धाची की स्थापना करने के लिए काम किया बी सी सी आई हर मदद का विस्तार करेगी और एशिया में क्रिकेट गतिविधियों के पुनर निर्माण और पुनर गठन में एक बड़ी भूमी का निभाएगी तो वही बी सी सी आई की वाइस प्रेसिडंट राजीव शुकला ने भी उन्हें बढ़ाई देते हुए कहा कि यंग अधिकारी नए आईजिया के साथ काम करेंगे और अब एसी सी सेफ हाथों में है मैंने अब तक कई सीनियर अधिकारीयों के साथ काम किया है लेकिन जै की लीडर्शिप क्वालिटी सबसे अलग है जै और BCCI एशिया में क्रिकट के रंग रूप के लिए मिलकर काम करेंगे देखना भी ये है कि जैशाह की लीडर्शिप में एशिया क्रिकट में और कितने शांदार बदलावाते हैं हम कॉंट्रुवर्सी भी मिस नहीं करते तो जुड़िये हमारे साथ और देखते रहिए न्यूस 24 स्पोर्स